Hello everyone this is Rahul Vishwakarma. So इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Multidimensional Array. ऑलराइट, अभी तक हम लोग जो पढ़ते थे वो वन डी एरे यानी कि वन डायमेंशन एरे था। अब हम पढ़ेंगे two D, three D, four D array. तो इसमें से सबसे ज़्यादा जो यूज़ होता है ना वो टू डी यानी कि टू डायमेंशन एरे होता है। बाकी बाकी आपको three D, four D, five D array बनाना है तो आप बना सकते हो, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे two D and three D array पढ़ने वाले हैं। ऑलराइट गाइस, सो जो मल्टी डायमेंशन एरे होता है ना, इसे हम बोलते हैं एरे ऑफ arrays, क्योंकि हम लोग एरे के अंदर मल्टीपल arrays बनाते हैं, इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं एरे ऑफ एरे। ऑलराइट, अब जो Multidimensional Array होता है ना, ये मोस्टली इसको हम लोग रिप्रेजेंट किसके फॉर्म में करते हैं, टेबुलर फॉर्म में करते हैं, यानी कि रोज एंड कॉलम्स के फॉर्म में करते हैं। ऑलराइट, अब Multidimensional Array बनाया कैसे जाता है, तो जैसे हम लोग वन डी एरे बनाते थे ना, सेम वैसे ही बनाना है। देखो जैसे आपको यहाँ पे लिखना है डेटा टाइप, एरे का नाम, उसके बाद यहाँ पे हम लोग साइज मेंशन करते थे, ठीक है। अब Multidimensional Array के केस में आपको क्या करना है, मल्टीपल साइज मेंशन करनी है। अगर आपको टू डी एरे बनाना है तो यहाँ पे आप दो साइज मेंशन करोगे, साइज वन और size two. Three D array बनाना है तो थ्री साइज मेंशन करोगे, फोर डी एरे बनाना है तो चार साइज मेंशन करोगे, ठीक है। जितना डायमेंशन का एरे बनाना है उतना साइज आपको मेंशन करना पड़ेगा। तो पहले देखते हैं वन डी एरे कैसे बनाते हैं। तो वन डी एरे में हम लोग क्या करते हैं, वन डी एरे यानी कि वन डायमेंशन एरे में क्या करते हैं, पहले लिखते हैं डेटा टाइप। सपोज मुझे integer data type का एरे बनाना है तो डेटा टाइप, उसके बाद एरे का नाम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम साइज दे देते हैं। सपोज मैं यहाँ पे थ्री साइज देता हूँ, राइट। तो ये मेरा बन गया वन डी एरे, राइट। अब मुझे टू डी एरे बनाना है तो कुछ नहीं करना है आपको, सिंपल है। टू डी एरे के लिए आपको लिख, यहाँ पे सपोज टू डी एरे बनाना है, ठीक है। हम लिखने, लिखेंगे यहाँ पे डेटा टाइप, उसके बाद एरे का नाम, उसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है दो साइज, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया जितने डायमेंशन का एरे लिखना है, बनाना है, उतना यहाँ पे आपको साइज मेंशन करना पड़ेगा। ये मेरा बन गया टू डी एरे। ऑलराइट, अब आपके मन में सबसे बड़ा क्वेश्चन आता रहेगा कि वन डी एरे में तो हमको देख के ही पता चलता है कि एरे को कि इसमें कितना नंबर ऑफ एलिमेंट्स हम लोग को स्टोर करना है, इसमें कितना नंबर ऑफ एलिमेंट स्टोर होंगे, तो तीन, क्योंकि इसमें एक ही साइज है और हमको पता चल गया कि इसमें तीन एलिमेंट हम लोग स्टोर कर सकते हैं। बट टू डी एरे में आप कितना एलिमेंट स्टोर करोगे, क्योंकि इसमें दो दो साइज मेंशन किया गया है, दो करोगे या तीन करोगे, ठीक है। तो इसको समझने के लिए हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे देखो ये जो, जो पहला टू है ना, इसका मतलब और दूसरा टू का मतलब अलग-अलग है। ये जो पहला टू है ये क्या रिप्रेजेंट करता है, नंबर ऑफ रोज, आपके एरे में कितने नंबर ऑफ रोज बनने वाले हैं। और, और ये जो सेकंड वाला साइज है ना, ये आपको बताता है नंबर ऑफ कॉलम्स, ठीक है, आपके एरे में कितने नंबर ऑफ कॉलम्स बनने वाले हैं ये बताता है, ठीक है। अब इसको अगर हमको रिप्रेजेंट करना है तो ये कुछ टेबुलर फॉर्म में बनेगा, ठीक है, ये ऐसा कुछ टेबुलर फॉर्म में बनेगा। वन डी एरे को रिप्रेजेंट करना है तो ये तो बहुत इजी रहता है, राइट। आपको क्या करना है, सिंपल ऐसा कुछ अगर विजुअलाइज करना है तो ऐसा कुछ दिखता है, राइट। इसमें कितने एलिमेंट आएंगे, तीन, तो हम लोग यहाँ पे, यहाँ पे तीन ऐसा बॉक्स बनाते हैं। सपोज यहाँ पे लिखते हैं टेन।
ट्वेंटी और ये thirty. But two D array में क्या होगा, यहाँ पे टू डायमेंशन है तो सिर्फ़ एक ऐसा रो नहीं बनेगा, इसमें दो रोज बनेंगे और तीन कॉलम। तो हम लोग यहाँ पे दो रोज बना देते हैं और थ्री कॉलम बना देते हैं, ठीक है। अब ये तीन कॉलम बना दिया मैंने, ओके। तो ये बन गया आपका टू डी एरे, ओके। तो अब ये जो टू रिप्रेजेंट कर रहा है, ये दो टू रोज रिप्रेजेंट कर रहा है और थ्री रिप्रेजेंट कर रहा है, थ्री कॉलम्स रिप्रेजेंट कर रहा है, ऑलराइट। अब देखो वन डी एरे में जो है हम लोग क्या करते हैं, हर एक एलिमेंट के साथ एक इंडेक्स नंबर अटैच करते हैं जो स्टार्ट होता है जीरो वन जीरो से, ठीक है। टू डी एरे में यहाँ पे इंडेक्स इंडेक्सिंग कैसे होने वाला है, तो टू डी एरे में ना आपका इंडेक्सिंग जो होगा स्टार्ट होगा जीरो से ही। तो पहले हम लोग इंडेक्सिंग देंगे रो को, तो यहाँ पे देखो ये जीरो वन हो जाएगा, उसके बाद इंडेक्सिंग देंगे कॉलम को, तो ये स्टार्ट होगा जीरो वन टू, ठीक है। तो ऐसा कुछ इंडेक्सिंग होता है। अगर मुझे इसमें कुछ एलिमेंट ऐड करना है तो मैं ऐड कर देता हूँ ten twenty thirty forty fifty and sixty, ठीक है। अब आ जाते हैं अपने क्वेश्चन पे, जो हमको क्वेश्चन हमारे दिमाग में आया था कि वन डी एरे में तो हमको देख के पता चलता है कि इसमें तीन एलिमेंट स्टोर करना है, बट ये टू डी एरे में हमको कैसे समझेगा कि इसमें कितने एलिमेंट स्टोर होंगे, क्योंकि इसके अंदर दो दो साइजेस मेंशन है, ठीक है। तो अभी देखो यहाँ पे मैंने जो ये टेबुलर फॉर्म बनाया तो इसमें कितने एलिमेंट हम लोग ने ऐड किए, तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि छः एलिमेंट इसके अंदर ऐड किए। तो ये छः एलिमेंट आया कैसे, तो छः एलिमेंट कैसे आया, तो आपको क्या करना है, आपको पता करना है कि इस एरे के अंदर कितने एलिमेंट आप ऐड कर सकते हो। तो आपको सिर्फ क्या करना है, रोज नंबर ऑफ रोज से नंबर ऑफ कॉलम को मल्टीप्लाई कर देना है। ये आपको बता देगा साइज, ये आपको बता देगा एरे का क्या साइज होने वाला है, ठीक है। तो हमारे पास नंबर ऑफ रोज कितने हैं, टू है, और नंबर ऑफ कॉलम्स कितने हैं, थ्री है। तो ये इज इक्वल टू कितना आएगा, सिक्स आएगा। और यहाँ पे देखो हम लोग ने कितने एलिमेंट स्टोर किए, सिक्स। तो कभी भी आपको किसी भी मल्टी डायमेंशन एरे का साइज पता करना है तो उसमें आपको क्या करना है, जितने भी डायमेंशन की साइज है ना सबको मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। जितने भी डायमेंशन की साइज, यहाँ पे कितना डायमेंशन है, टू डायमेंशन है, ये वाला और ये वाला, तो ये दोनों की साइज क्या है, टू एंड थ्री, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, आपको क्या आ जाएगा, आपके एरे का साइज आ जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको आप समझ में आ गए एरे का, टू डी एरे का साइज कैसे आपको निकालना है। ऑलराइट, अब एक और चीज, जो वन डी एरे है इसमें एलिमेंट्स हम लोग कैसे एक्सेस कर सकते हैं। वन डी एरे में अगर हमको एलिमेंट्स को एक्सेस करना रहता है तो हम लोग क्या करते हैं, सिंपल, हम लोग को अगर टेन एक्सेस करना है तो हम लोग लिखते हैं एरे का नाम, उसके बाद यहाँ पे इंडेक्स नंबर डाल देते हैं। तो ये एरे ऑफ जीरो क्या देगा मुझे, ये प्रिंट करेगा टेन। अगर मुझे थर्टी चाहिए तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूंगा एरे और उसके बाद इंडेक्स नंबर डाल दूंगा, तो ये मुझे क्या देगा, थर्टी देगा, ठीक है। बट यहाँ पे टू डी एरे यानी टू डायमेंशन एरे में हम लोग कैसे एलिमेंट्स को एक्सेस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो दो दो डायमेंशन है, एक रोज है और एक कॉलम है, ठीक है। तो अगर मुझे टू डी एरे में सपोज ये टेन को एक्सेस करना है तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे पहले लिख देंगे एरे का नाम, ओके। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, रो का इंडेक्स नंबर लिखेंगे। तो रो का इंडेक्स नंबर क्या है यहाँ पे, ज़ीरो है, ठीक है। उसके बाद इसका कॉलम का इंडेक्स नंबर लिखेंगे तो क्या है, ज़ीरो है, तो यहाँ पे लिखेंगे ज़ीरो। तो ये मुझे क्या देगा प्रिंट करके टेन। अगर मुझे एक्सेस करना है सपोज फिफ्टी को, तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, पहले देखेंगे कौन से रो में है, तो यहाँ पे लिखेंगे एरे का नाम, पहले रो नंबर देखेंगे कितना है वन, फिर कॉलम नंबर देखेंगे इसका कॉलम नंबर कितना है वन, यहाँ पे लिखेंगे वन। ऑलराइट, ये मुझे क्या प्रिंट करेगा फिफ्टी। तो ऐसा ही हम लोग क्या करेंगे, अगर टू डी एरे के हम लोग को एलिमेंट को एक्सेस करना है तो आपको ऐसे दो दो इंडेक्स नंबर मेंशन करने पड़ेंगे। पहला जो इंडेक्स नंबर ये है, ये क्या बताता है आपका रो नंबर कौन सा है, और दूसरा इंडेक्स नंबर आपको रिप्रेजेंट करेगा ये कौन सा कॉलम नंबर है। Alright, so I hope guys आपको समझ में आ गया रहेगा कि टू डी एरे बनाते कैसे हैं, टू डी एरे में इंडेक्सिंग कैसे होता है, टू डी एरे के एलिमेंट्स को एक्सेस कैसे किया जाता है, टू डी एरे के साइज कैसे निकाला जाता है। ऑलराइट गाइज, आई होप आपको टू डी एरे समझ में आ गया रहेगा। तो अगर आपको फिर भी कोई डाउट या कोई जो प्रॉब्लम आता है तो please mention in comment section. और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी अच्छे और अमेजिंग वीडियो बनाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय।